बच्पन में एक चीज जो हमारे स्कूल बैग में जरूर मिल जाती थी वो थी पेट्रोलियम जली फटे और उखे होटों से बचने के लिए हम इसका साथ कभी नहीं छोड़ते थे जी हाँ, स्कूल में भी नहीं लेकिन क्या आप जानते हैं कि पेट्रोलियम जली ना सिर्फ फटे होटों को मुलायम बनाती है बल्कि स्कीन और बालों से जुड़े इसके और भी कई फाइदे हैं आज हम आपको बताते हैं पेट्रोलियम जली के ऐसे ही कुछ चौका देने वाले फाइदों के बारे में जिससे आप अभी तक अंजान थे अक्सर सर्दियों में ठंडी हवाओं की वजह से स्कीन फट जाती है तो पेट्रोलियम जली के इस्तमाल से आप इस पर रशानी से आसानी से मुक्ति पा सकते हैं अगर कभी आपकी स्कीन जल जाए तो इस पर पेट्रोलियम जली लगाएं ये जलन को कम करने में मदद करेगी हर रोज नहाने के बाद पेट्रोलियम जली का इस्तमाल करें ये रूखे स्किन की समस्या को खत्म करेगी हर लड़की का सपना होता है कि उसके आईब्रो और पलके घनी हो आपका भी होगा अपने इस सपने को पूरा करने के लिए आप हर रोज सोने से पहले इन पर पेट्रोलियम जली लगाएं लेकिन हाँ इसके नतीजे के लिए आपको थोड़ा सबर करना पड़ेगा पॉर्फियूम के खुश्बू को लंबे समय तक बनाए रखने के लिए भी आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं बस इसे पॉर्फियूम लगाने से पहले अपने स्किन पर लगा ले उसके बाद पॉर्फियूम लगाएं इससे perfume long lasting रहेगी सोने से पहले हर रोज एडियो पर वैसलिन लगाए ये आपके फटे एडियो को नर्म और मुलायम बनाएगी नेल पॉलिश की बॉटल के मुग पर लगे जमे और सूखे नेल पेंट को देखकर बड़ा ही गुसा आता है तो अब गुसा करने की जरुरत नहीं है बस पेट्रोलियम जली अपने नेल पॉलिश की बॉटल पर लगाए और इस पर रिशानी को हमेशा के लिए अलविदा कहें इसके साथ ही नेल पेंट लगाने से पहले नाखुनों पर इससे अच्छे से मसाज करें इससे आपके नाखुन तो मजबूत होंगे ही साथ ही ऐसा करने से नेल पेंट नाखुन से बाहर नहीं फैलेंगे अगर आपने टैटू बनवाया है तो इस पर भी पेट्रोलियम जली लगाना ना भूले ये टैटू से होने वाली खुजली से छुटकारा दिलाने के साथ साथ गहाओ को भढ़ने में भी मदद करेगी पलको और गालो को हाइलाइट कर सकती है आप इससे इसके लिए आप पेट्रोलियम जली को पलको और गालो के उठे हुए हिस्सों पर लगाए इसके मदद से आप इन हिस्सों को आसानी से हाइलाइट कर सकती है वही पार्टी में जाते समय अगर आप चाहती हैं कि आपके चेहरे की तरह आपके पैर भी चमके ये बालो से जुओं को खत्म करने में मदद करती है जी हाँ आपने सही सुना इसके लिए आपको जरुरत है बस पेट्रोलियम जली को अपने स्कैल पर लगाने की इसे थोड़ी देर रखे और फिर बालो को धोले पर हम आपको एक सचाई बता दे कि पेट्रोलियम जली हटाने के लिए आपको बालो को कई बार धोना पड़ सकता है वहीं हमें से कई लोग घर पर ही बालो को रंगने का काम करते हैं बालो को कलर करते समय या महदी लगाते समय दाग इधर उधर लग जाते हैं इससे बचने के लिए अगली बार आप जब भी बालो को कलर करें या महदी लगाएं तो सकीन पर पेट्रोलियम जली लगा लें इससे कलर या महदी के दाग नहीं लगेंगे दो मुहें बालो की समस्या को भी दूर करती है पेट्रोलियम जली अगर आपके बाल दो मुहें हो गए हैं तो इस पर पेट्रोलियम जली लगाएं इससे दो मुहें बालों की प्राब्लम दूर होगी और आखिर में पेट्रोलियम जली से जुड़ी एक और बड़ी सचाई ये है कि ये ना सिर्फ बालो और स्कीन के लिए फायदे मंद होती है बलकि इसके हल्प से आप दाग धबो से भी छुटकारा पा सकते हैं अगर डिनर पाटी के बाद आपकी महंगी नापकिन्स पर दाग लग गए हो तो आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है इसे धोने से पहले इसके उपर थोड़ी से पेट्रोलियम जली लगाएं और पल भर में दाग से आजा दिपाएं कई बार हमारे लेदर शूज या बैक्स धीरी धीरी अपने चमक खो देते हैं आप इन पर पेट्रोलियम जली लगाकर इनकी खोई चमक वापस ला सकते हैं लेकिन ध्यान रहें ऐसा करने के बाद जूतों के गंदे होने की संभावना बढ़ जाती है क्योंकि पेट्रोलियम जली और आप हर दिन इससे अपने कितने काम मिला सकते हैं आई होप आपको यह इनफर्मेशन पसंद आई होगी हेल्थ ब्यूटी फैशन और लाइफस्टाइल से जुड़े तमाम इनफर्मेशन और टिप्स के लिए देखते रहें बोल्ट स्काई और हमें लाइक और सब्स सब्सक्राइब जरूर करिए